अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, CAF 4 बिजनेस लॉ कुछ चीज़ें आज देखेंगे, फिर फॉर्मली पढ़ना शुरू कर देंगे। सो, जिन एरियाज़ पर आज के लेक्चर में हमें फोकस करना है, एक तो हमें सब्जेक्ट का इंट्रोडक्शन देखना है कि क्या है, कितने एरियाज़ में डिवाइड है ये हमारा पेपर, किस एरिया की कितनी वेटेज है। पास्ट पेपर में देखेंगे कि वेटेज के अकॉर्डिंगली एग्जामिनर कितना को फॉलो किया है ग्रिड को। स्टडी रिसोर्सेज देखेंगे कि हमें स्टडी करने के लिए क्या चीज़ें चाहिए। पेपर का पैटर्न देखेंगे, रीज़न देखेंगे कि फ़ेल क्यों होता है स्टूडेंट इस तरह के पेपर में। कुछ टिप्स एंड टेक्निक्स डिस्कस करेंगे कि पेपर इजीली पास कैसे किया जा सकता है, और कुछ स्टूडेंट्स के माइंड में इस लेवल पे जो भी क्वेश्चंस होते हैं उनमें कुछ मेन मेन क्वेश्चन जो स्टूडेंट मुझसे पूछ रहे हैं उनकी कुछ बातें करेंगे, और एंड पे मेरा इंट्रोडक्शन होगा। जी, CAF 4 बिजनेस लॉ की अगर हम बात करें, CAF 4 बिजनेस लॉ की अगर हम बात करें तो कुछ चार एरियाज़ में डिवाइड किया गया है हमारा ये पेपर। मीन हंड्रेड मार्क्स का पेपर है जिसे पास करने के लिए हमें फिफ्टी मार्क्स चाहिए। चार एरियाज़ में डिवाइड किया गया। एक पहला एरिया है introduction to legal system, mean law बनता कैसे है, जिसके ऊपर हमारे पास एक चैप्टर वन इकलौता चैप्टर है जिसके अंदर डिस्कस किया जाएगा कि लॉ कैसे जो है वो बनता है पाकिस्तान के अंदर। और इसकी एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से जो वेटेज है वो है पाँच से आठ नंबर। और लॉ के पेपर को अगर देखा जाए तो अभी दो अटेम्प्ट पहले जो है ये पेपर रिवाइज हुआ है। मीन दो अटेम्प्ट पहले क्या हुआ है, लॉ के कैफ लेवल पे दो पेपर बना दिए गए, एक CAF 4 बिजनेस लॉ और एक कैफ सेवन कंपनी लॉ। हाँ, इससे पहले जो है वो क्या होता था, लॉ का एक कंबाइन पेपर होता था। मीन बिजनेस लॉ और कंपनी लॉ ये दोनों कंबाइन कैफ थ्री एक लॉ का पेपर होता था। लेकिन अब क्या किया गया है, इसको दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया गया है। बिजनेस लॉ का एरिया CAF 4 बना दिया गया है और कंपनी लॉ कैफ सेवन बना दिया गया, और अभी तक दो अटेम्प्ट सेपरेट गुजरी हैं इनकी। तो प्रीवियस जो दो अटेम्प्ट हैं, एक स्प्रिंग 2022 की, वहाँ पे एग्जामिनर ने चैप्टर वन को बड़ी खूबसूरती के साथ ग्रिड के अकॉर्डिंगली छः नंबर के लिए टेस्ट किया, और एक हमारी ये जो वेरी प्रीवियस अटैम्प्ट है इसका भी रिजल्ट भी आना है ऑटम 2022, वहाँ पे एग्जामिनर ने जो है वो टेस्ट किया ये चैप्टर फॉर सेवन मार्क्स। और कोई इतना मुश्किल क्वेश्चन जो है दोनों अटैम्प्ट में यहाँ से टेस्ट नहीं किए गए। मीन एक एवरेज स्टूडेंट इजीली ये छः और सात नंबर ले सकता था।
क्यों? यहाँ पे कुछ छः सात लाइनें लिखनी थी, दो एम सी क्यूज़ थे, पाँच नंबर की लाइनें लिखनी थी, और इधर भी दो एम सी क्यूज़ थे, चार नंबर का एक स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन था। और ये वो एरिया है जहाँ से आप कह सकते हो कि straight forward question cramming test होगी, सिनेरियो नहीं, स्ट्रेट फॉरवर्ड क्रैमिंग टेस्ट होगी। उसके बाद बाकी हमारे पास टोटल तीन मेन एरियाज हैं, जिसमें से दो एरियाज हमारे पास जो हैं वो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट से रिलेटेड हैं। कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872, 1872 मीन आपके दादा परदादा के दौर का लॉ लिखा हुआ, अंग्रेज़ों ने लिखा था। हाँ, हम पाकिस्तानी उसमें ऐसा कोई अमेंडमेंट नहीं कर सके, क्यों? हो सकता है उन्होंने ठीक ठीक लिखा हुआ था तो इसलिए वही फॉलो हो रहा है। और उसके ऊपर हमारे पास दो एरियाज़ हैं, एरिया बी जिसमें हम कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के असेंशियल्स पढ़ेंगे, कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के असेंशियल्स पढ़ेंगे। इसमें हमारे पास, पास कुछ चार चैप्टर हैं, चैप्टर टू, थ्री, फोर, फाइव। और ये जो चार चैप्टर हैं इनकी एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से अगर वेटेज देखी जाए तो एग्जामिनर का प्रॉमिस है भाई ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव मार्क्स इस एरिया से टेस्ट किए जाएंगे। और स्प्रिंग ट्वेंटी ट्वेंटी टू में एग्जामिनर ने इस एरिया से ट्वेंटी फोर मार्क्स और अभी प्रीवियस ऑटम ट्वेंटी ट्वेंटी टू में एग्जामिनर ने ट्वेंटी थ्री मार्क्स इस एरिया से ग्रिड के अकॉर्डिंगली टेस्ट किए। और इतना मुश्किल एरिया नहीं था ये। हाँ, दूसरा कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का एरिया है परफॉर्मेंस, कॉन्ट्रैक्ट एक्ट परफॉर्मेंस, जिसमें हमारे पास पांच चैप्टर हैं, चैप्टर सिक्स, सेवन, एट, नाइन, टेन। और चूंकि पांच चैप्टर हैं तो इनकी वेटेज जो है वो twenty five to thirty marks है। और एग्जामिनर ने स्प्रिंग ट्वेंटी ट्वेंटी टू में ट्वेंटी सेवन मार्क्स यहाँ से टेस्ट किए और अभी वेरी प्रीवियस अटैम्प्ट में एग्जामिनर ने इस एरिया को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी और ट्वेंटी नाइन मार्क्स यहाँ से टेस्ट किए। Twenty five to thirty marks test होंगे, लेकिन उसने ट्वेंटी नाइन मार्क्स इस एरिया से टेस्ट किए। This mean ये एक चैप्टर सेपरेट है, बाकी ये नौ चैप्टर हमारे पास चैप्टर टू टू टेन ये क्या बन गए, कॉन्ट्रैक्ट एक्ट से रिलेटेड। कितने चैप्टर हैं? नौ चैप्टर हैं और कॉन्ट्रैक्ट एक्ट से रिलेटेड, और यहाँ से कोई फिफ्टी टू फिफ्टी फाइव मार्क्स टेस्ट होते हैं। उसके बाद एक हमारे पास चौथा एरिया है जिसमें अदर बिजनेस लॉज आ जाते हैं। अदर बिजनेस लॉज में हमारे पास कोई आठ डिफरेंट चैप्टर्स हैं और इसकी वेटेज है thirty five to fifty two marks. और एग्जामिनर ने स्प्रिंग ट्वेंटी ट्वेंटी टू में फोर्टी थ्री मार्क्स टेस्ट किए इस एरिया से और अभी वेरी प्रीवियस अटैम्प्ट में उसने फोर्टी वन मार्क्स इस एरिया से टेस्ट किए। और यहाँ पे हमारे पास कुछ अदर लॉज है, मीन एक हमारे पास नौ चैप्टर का कॉन्ट्रैक्ट एक्ट है। यहाँ पे अदर बिजनेस लॉज की बात करें तो ये पहले जो तीन चैप्टर हैं इलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन, ये है हमारा पार्टनरशिप का एरिया जिसके ऊपर एक पार्टनरशिप एक्ट है जिसकी दस से पंद्रह नंबर की सेपरेट वेटेज है। मीन ये दस से पंद्रह नंबर हर सूरत टेस्ट होने ही होने हैं पार्टनरशिप के अंदर से, तीन चैप्टर इलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन।
उसके बाद 14 15 ये एक सेपरेट एरिया है जिसको निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट का नाम दिया जाता है। दो चैप्टर हैं और इसकी वेटेज फाइव टू टेन मार्क्स है। मीन पाँच से दस नंबर इन दोनों से टेस्ट होने हैं। और यहाँ तक जो है क्या था, ये पुराना लॉ था। मीन जब लॉ कंबाइन पेपर होता था तो ये जो पंद्रह चैप्टर हैं पहले ये उसमें थे ही थे। अब जब स्प्लिट अप किया, सेपरेट दो पेपर बना दिए, तो फिर क्या किया गया, बिजनेस लॉ में ये तीन चैप्टर नए ऐड कर दिए गए, सिक्सटीन, सेवनटीन और एटीन, जिसमें कुछ नए लॉज हैं, लाइक इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट है, इस तरह से कोई करप्शन के ऊपर जो है, मनी लॉन्ड्रिंग के ऊपर हमारे पास जो है वो कुछ एक्ट है। मीन ये कोई तीन नए लॉज आए हैं चैप्टर सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन में, लेकिन ये अदर लॉज में पार्टनरशिप भी है, निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स भी हैं, ये कोई तीन नए चैप्टर भी आ गए हैं और मिला के इसको हाफ ऑफ द पेपर जो है वो उन्होंने परसेंटेज दे दी है। हाफ तो नहीं, लाइक कोई फोर्टी टू फोर्टी फाइव मार्क्स यहाँ से टेस्ट हो सकते हैं। और यूँ मिला के ये हमारा हंड्रेड मार्क्स का पेपर है जिसमें हमारे पास चार मेन एरियाज़ हैं। एक चैप्टर लीगल सिस्टम का, नौ चैप्टर कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के और आठ चैप्टर अदर लॉज के हैं जिसमें तीन पार्टनरशिप हैं, दो निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स हैं और कुछ न्यू लॉज हैं चैप्टर सिक्सटीन, सेवनटीन और एटीन में, जिसमें हम स्टार्ट करेंगे ऑब्वियसली अपने कॉन्ट्रैक्ट एक्ट से। पहले ये एरिया हम कवर करेंगे सारा, फिर हम इधर जो है वो कवर करेंगे, लास्ट पे हम जाके ये एक चैप्टर वन जो है वो कवर करेंगे। क्यों, छोटा सा चैप्टर है और वैसे भी क्रैमिंग ज़्यादा है तो पेपर के नज़दीक जितनी वो क्रैमिंग करेंगे वो फिर पेपर तक रिटेन हो जाएगी। तो यूँ हमारा सीक्वेंस जो है वो लेके हम चलेंगे। ये तो होगी पेपर की बात कि इस के सिलेबस में क्या क्या चीज़ें हैं। अब अगर पेपर के पैटर्न की बात करें तो बाकी पेपर की तरह ये पेपर भी हंड्रेड मार्क्स का पेपर है, जिसको पास करने के लिए हमें एटलीस्ट फिफ्टी मार्क्स चाहिए। लेकिन ये पचास तब आएंगे जब आपका थ्रू आउट दिस सेशन जो क्लास टेस्ट होंगे उसमें कोई सेवेंटी मार्क्स का आपने अपना सेट किया होगा कि हमें सेवेंटी मार्क्स एटलीस्ट अचीव करने हैं हर टेस्ट में। क्यों, क्लास टेस्ट में सेवेंटी लेके चलोगे तो पेपर फिफ्टी पे पास होगा। अगर क्लास टेस्ट या फिफ्टी मार्क्स पे फिफ्टी परसेंट पे पास कर रहे हो तो फिर पेपर फिफ्टी परसेंट पे पास नहीं होगा। सो पचास नंबर लेने हैं आउट ऑफ हंड्रेड है क्या पेपर के अंदर पंद्रह एम सी क्यूज़ हैं और एम सी क्यूज़ आप बहुत अच्छी तरह से टैकल करना जानते हो। क्यों, नीचे A F C P R C level पे सारे पेपर आप टिक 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 एम सी क्यूज़ ही करके आए हो। तो ये पंद्रह नंबर आप लोगों के लिए ईजी होंगे, लेकिन इतने भी ईजी नहीं। एग्जामिनर समटाइम कुछ ट्रिकी एम सी क्यूज़ भी बना देते हैं, लाइक कुछ सिनेरियो बना देते हैं पाँच छः लाइनों का और उसके नीचे फिर ऑप्शन आपको क्लिक करना होती है। इसके अलावा हमारे पास 85 मार्क्स जो है वो रिटन पेपर है। अब उस 85 रिटन में पेपर में अगर हम देखा जाए तो 60% जो है वो सिनेरियो बेस्ड है। सिनेरियो बेस्ड का मतलब क्या है?
आपके पास कॉन्सेप्ट है, आपको एक सिचुएशन दी जाएगी, एक केस स्टडी छोटी सी दी जाएगी, उसके ऊपर कॉन्सेप्ट को अप्लाई करते हुए अपनी वर्डिंग में ख़ुद से आपको आंसर ड्राफ्ट करना होगा। ये क्या है? सिनेरियो बेस्ड। 60% पेपर हमारा जो है वो सिनेरियो बेस्ड है। मीन आपको कॉन्सेप्ट अप्लाई करना है, रटा नहीं, कॉन्सेप्ट अप्लाई करना है, खुद से अपनी इंग्लिश बना के आपको लिखना है। हाँ, बाकी जो है वो 40% डिस्क्रिप्टिव मीन रटा बेस भी आप कह सकते हो, और वो कितने मार्क्स हैं? 34 मार्क्स। लेकिन वो रटा इतना भी आसान नहीं होगा कि आप बस ये पूछा गया और फौरी लिख दोगे, नहीं, समटाइम उस रटे में भी एग्जामिनर जो है वो घुमा देते हैं, मीन आपको समझ नहीं आती कि यहाँ पे रटा लिखना कौन सा है। सो 100 मार्क्स का पेपर है जिसमें 15 हमारे पास एम सी क्यूज़ हैं और बाकी 85 मार्क्स में हमारे पास 60% जो है वो सिनेरियो बेस्ड पेपर है और बाकी हमारे पास 40% जो है वो क्या होगा, डिस्क्रिप्टिव मीन रटा बेस्ड पेपर होगा जो हमें कवर करना होगा। टोटल कितने हैं? 18 चैप्टर्स। इन 18 चैप्टर्स को कवर करने के लिए हमारे पास जो टाइम है, अगर हम देखें तो हम स्टार्ट करेंगे अभी अक्टूबर से, नवंबर हमारे पास होगा, दिसंबर हमारे पास होगा, जनवरी हमारे पास होगा, और ये हमारी डेडलाइन है कि यहाँ तक हमने सिलेबस कंप्लीट करना है, विद लर्निंग कंप्लीट करना है, विद टेस्ट हमने कंप्लीट करना है, विद रिवीजन हमने कंप्लीट करना है। उसके बाद हमारे पास होगा फरवरी, जहाँ पे हमने क्या करना है, जस्ट रिवीजन करनी है ख़ुद से। अगर ओबियसली 3 पेपर हैं तो आप हर पेपर को 9-9 10-10 दिन दे के रिवाइज़ करोगे। एक हमारा फरवरी में जो है वो मॉक होगा पेपर बिफोर पेपर, और उसके बाद मार्च में आप जो है वो क्या करोगे, फाइनल पेपर दोगे। क्या ख्याल है? सो अक्टूबर टू जनवरी हमारे पास ऑलमोस्ट 4 मंथ्स हैं जिसमें हमने सिलेबस सब कुछ कवर करना है। कैसे कवर करना है? हमारी जो है वो वीक में 5 क्लासेस हुआ करेंगी, 6 क्लासेस नहीं हुआ करेंगी। एक दिन हमारा टेस्ट हुआ करेगा, टेस्ट वाले दिन क्लास नहीं होगी, उस दिन आपने सिर्फ टेस्ट देना है। मीन वही क्लास वाला जो टाइम है उसमें आप क्या क्या करोगे, टेस्ट दिया करोगे। बाकी 5 दिन हमारा जो है वो क्लास हुआ करेगी जो आपने अटेंड करनी है रेगुलर बेसिस पे। क्या ख्याल है? सो, और मिला के अबाउट 70 लेक्चर्स में हम जो है वो क्या करेंगे, सिलेबस अपना कंप्लीट कर लेंगे।
इससे ज़्यादा नहीं लेक्चर्स होंगे। 70 लेक्चर्स में हम सिलेबस इजीली कवर कर लेंगे। एवरी वीक हमारा टेस्ट हुआ करेगा, टेस्ट का एक डे डिफाइन कर दिया जाएगा, उसी दिन टेस्ट हुआ करेगा, उससे पहले उसके बाद नहीं। हाँ, उस दिन लेक्चर नहीं हुआ करेगा। अब पेपर पास करने के लिए आपको क्या करना है, ये 70 लेक्चर्स कवर करने हैं रेगुलर बेसिस पे, डेली बेसिस पे। क्यों ये लॉ एक ऐसा पेपर है कि इसमें कॉन्सेप्ट जो है ना वो आहिस्ता आहिस्ता डेवलप होते हैं। I mean एक दिन चार लेक्चर आप कवर करके आपको सारे कॉन्सेप्ट आ जाएंगे, नहीं मुश्किल हो जाएगा। एक दिन एक लेक्चर कवर करोगे उसके कॉन्सेप्ट आएंगे, अगले दिन उसी कॉन्सेप्ट के साथ जो है वो नेक्स्ट कुछ और हम चीज़ें जो है वो ऐड अप करेंगे, तो इस तरह से कॉन्सेप्ट बिल्डिंग अच्छी होगी। सो 70 लेक्चर्स आपको कवर करने हैं, एक घंटे का हमारा लेक्चर होगा। इसके अलावा आपको क्या करना है, वन आवर जो है वो डेली बेसिस पे होमवर्क के लिए रिक्वायर है। मीन डेली दो घंटे पढ़ना है, डेली दो घंटे पढ़ना है। और थ्रू आउट this semester अगर 70 लेक्चर के 70 आवर्स हम कर लें, 70 आवर्स जो है वो आपके क्या होंगे, होमवर्क के होंगे। टोटल मिला के आप कह लो जी मैक्सिमम 150 आवर्स आपको पढ़ना है और ये पेपर पास हो जाएगा। ये 150 आवर्स इस अटैम्प्ट में पढ़ लोगे, इस अटैम्प्ट में पास हो जाएगा। अगर इस अटैम्प्ट में 150 आवर्स पूरे नहीं किए तो फिर नेक्स्ट अटैम्प्ट में पढ़ के पास करोगे। इतना मुश्किल पेपर नहीं है। इनफैक्ट देखा जाए तो कैफ लेवल का सबसे जो ईजीएस्ट पेपर है इस वक्त वो CAF 4 बिजनेस लॉ ही है। और कैफ लेवल में आपको मेरे ख्याल से पहले जो भी आप पेपर चूज़ कर रहे हो CAF 1 2 3 4 में से ऑब्वियसली पीआरसी करने के बाद उसमें CAF 4 मस्ट इंक्लूड करना चाहिए। क्यों? इजी पेपर है ये, पहले पास करने से आपके अंदर एक मोटिवेशन आएगी कि हाँ हो गया, जिससे आगे कैफ की प्रोग्रेस जो है वो आपके लिए ईजी हो जाएगी। स्टूडेंट समटाइम औखे पेपर पहले उठा बैठते हैं, उनमें से खुदा ना खास्ता एक आध पेपर फेल हो गया तो उससे एक डीमोटिवेशन इंपैक्ट अंदर आ जाता है। इसलिए जब भी आपके रिमेनिंग पेपर कुछ रह जाए ना, कोशिश करनी है जो ईजीएस्ट पेपर है ना उनको पहले उठाया करो। क्यों? उनको पहले उठाने से वो पास करना इजी है, वो पास होने से अंदर एक मोटिवेशन आती है कि हाँ अब हमारा सीए चलना शुरू हो गया, तो उससे फिर आगे आने वाले डिफ़िकल्ट पेपर ऑटोमेटिकली जो है वो आप कवर कर लेते हो। क्यों? अब इतना हो गया, अब ये भी कवर करना है, वो हो जाता है। सो 150 आवर्स हमें चाहिए। क्या हुआ करेगा जी हमारे पास स्टडी रिसोर्स हमने कहाँ से कवर करना है सर, कवर कहाँ से करना है? एक तो हमारे पास आई कैप बुक है, हमने वहाँ से कवर करना है। आई कैप बुक की रीडिंग करनी है हमें, उसके अंदर अच्छी एग्जाम्पल्स दी गई हैं, वो हमें कवर करनी है। उन एग्जाम्पल से एग्जामिनर सिनेरियो बनाते हैं। कुछ मैं अपने नोट्स आपको दूंगा, हर चैप्टर में से क्या क्या चीज़ें लर्न करनी है, मीन किन चीज़ों को लगाना है, वो शॉर्ट फॉर्म में नोट्स हैं वो आपको दूंगा जहाँ से आपने लर्न करना है। और साथ हमें क्या चाहिए जी, पास्ट पेपर्स चाहिए। इन ये तीन चीज़ें हमें चाहिए ये पेपर पास करने के लिए। आई कैप बुक चाहिए, आई कैप बुक अपने पास रख लो, डाउनलोड कर लो, कहाँ से, आई कैप की वेबसाइट से डाउनलोड करके सॉफ्ट फॉर्म में बेशक रख लो। ये नोट्स हमें चाहिए जो पोर्टल में मैं चैप्टर वाइज जो है अपलोड करता जाऊंगा, और साथ हमें पास्ट पेपर चाहिए। नोट्स में हमारे पास जो है वो स्टडी मटेरियल के नोट्स भी होंगे, साथ ही एम सी क्यूज़ के नोट्स भी मैं आपको प्रोवाइड करूंगा। About more than thousand M C Qs हम जो है वो कवर करेंगे इस पेपर में। हर चैप्टर के साथ किसी के साथ हंड्रेड एम सी क्यूज़ होंगे, किसी के साथ फिफ्टी होंगे, किसी के पास हंड्रेड अबव होंगे, तो वो अबाउट थाउजेंड एम सी क्यूज़ हमारे पास बन जाएंगे जो हम कवर करेंगे। और ये हमें चीज़ें चाहिए ये पेपर कवर करने के लिए, पास करने के लिए। सो, सब्जेक्ट की बात हो गई, स्टडी रिसोर्स की बात हो गई, पेपर पैटर्न की बात हो गई। अब हम थोड़ी सी बातें करते हैं कि पेपर फेल क्यों होता है। जी, पेपर फेल क्यों होता है? अभी पीछे दो अटैम्प्ट हुई हैं, एक अटैम्प्ट का रिज़ल्ट आया है स्प्रिंग 2022 का और रिज़ल्ट था 45%, एक बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट। इनफैक्ट CAF के सारे पेपरों में सबसे हाईएस्ट रिज़ल्ट था 45%। ऑटम 2022 का भी रिज़ल्ट आएगा, पता चल जाएगा, लेकिन इतना बुरा नहीं होगा, मीन पेपर पास करना मुश्किल नहीं है। लेकिन स्टिल 45% का मतलब क्या है कि 55% मीन आधे से ज़्यादा स्टूडेंट फेल हो गए। क्यों? सिलेक्टिव स्टडी। ग्रिड बनी हुई है, इस ग्रिड के पाँच नंबर हैं, इस ग्रिड के पच्चीस नंबर हैं, इस ग्रिड के इतने नंबर हैं। तो स्टूडेंट क्या करता है, सिलेक्टिव स्टडी पे चला जाता है कि पच्चीस नंबर वाली ग्रिड मैं छोड़ देता हूँ, बाकी पचहत्तर नंबर का प्रिपेयर करके अटेम्प्ट करता हूँ और उसमें से पचास लेके पास हो जाऊँगा। नहीं होगा। हमारी एक बदकिस्मती है कि हम गोरों के घर पैदा नहीं हुए। हमारी अंग्रेज़ी का वो लेवल नहीं है कि हम जितना लिखें उतने हम नंबर ले सकें। हमारी अंग्रेज़ी का वो लेवल है कि हम जितना लिखेंगे हमें उससे हाफ मार्क्स मिलेंगे। तो इसलिए सौ में से पचास नंबर लेने के लिए हमें सौ नंबर का पेपर अटैम्प्ट करना होगा। सौ नंबर का अटैम्प्ट करने के लिए हमें पूरा सिलेबस कवर करना होगा। अठारह चैप्टर, बहुत सारे अठारह चैप्टर हैं, लेकिन कुछ चैप्टर आपको मैं नोट्स दूंगा एक एक पेज के होंगे, कुछ चैप्टर दो पेजेस के होंगे, कुछ चैप्टर तीन पेजेस के होंगे। मीन इतने ज़्यादा नहीं पेजेस बनेंगे। यहाँ चैप्टर अठारह है लेकिन छोटे छोटे चैप्टर हैं, इसलिए प्लीज़ सिलेक्टिव पे नहीं जाना। एक बहुत बड़ी रीज़न है पेपर फेल करने की। दूसरी रीज़न क्या है, सिनेरियो डीलिंग। स्टूडेंट को सिनेरियो डील करना नहीं आता। स्पेशली अभी पिछला पेपर ऑटम 2022 का देखा जाए तो एग्जामिनर ने इवन एमसीक्यूज़ के अंदर भी बड़े बड़े सिनेरियोज दिए हुए थे।
ज़्यादातर पेपर सिनेरियो बेस था, कहीं पर रटा भी लिखना था तो ऊपर सिनेरियो दिया हुआ था, हाँ लिखना रटा ही था, लेकिन वो सिनेरियो से आइडेंटिफाई करना था कौन सा रटा लिखना है। डिफरेंट केस स्टडीज़ दी गई हैं, डिफरेंट सिचुएशंस दी गई हैं जिसके ऊपर आपका कॉन्सेप्ट जो है, नॉलेज है, वो अप्लाई करने के लिए कहा गया और वहाँ पे खुद से आपको आंसर लिखना है अपनी इंग्लिश बना के, अपनी अंग्रेज़ी में। तो उसके लिए क्या करना होगा, आपको पास पेपर की प्रैक्टिस करना होगी अच्छी, जो मैं करवाऊँगा वो सिर्फ हवा में नहीं, उसे आपको लिखना होगा। उसके लिए आपको असाइनमेंट दूंगा जो आपने क्या करना होगा, वो मुझे ला के चेक करवाना होगी। ड्राफ्टिंग स्टूडेंट को ड्राफ्ट करना नहीं आता कि आंसर कैसे लिखना है। तीन नंबर का एक पार्ट आ गया तो उसका तीन नंबर के लिए आंसर कैसे लिखना है। चार नंबर का पार्ट आ गया तो उसका चार नंबर के लिए आंसर कैसे लिखना है। पाँच नंबर का पार्ट है तो उसके अंदर पाँच नंबर कैसे लेने हैं। स्ट्रेट फॉरवर्ड पार्ट को कैसे लिखना है। सिनेरियो बेस में पहले क्या बात करनी है, फिर क्या बात करनी है, एंड पे क्या बात करनी है, तो सब कुछ हम सीखेंगे साथ साथ। आपको बताऊंगा कि कैसे तीन नंबर का पार्ट है तो उसमें क्या चीज़ ड्राफ्ट करनी है, चार नंबर के पार्ट में आंसर कैसे देना है, छः नंबर के पार्ट में आंसर कैसे देना है, और वो आपको प्रैक्टिस करना होगी। प्रैक्टिस नहीं करोगे तो ये चीज़ कभी भी आपको लर्न नहीं होगी। इरेगुलरिटी स्टूडेंट का मसला है कि क्लासेस रेगुलर नहीं लेते, क्लासेस रेगुलर नहीं लेते, देखते हैं पाँच छः लेक्चर एक दिन में ले रहे होते हैं। पाँच छः लेक्चर एक दिन में ले तो लोगे लेकिन उसकी लर्निंग नहीं आप कर सकोगे। क्या कहला, थोड़ा सा खुश्क सब्जेक्ट है, थोड़ा थोड़ा करके हम पढ़ेंगे, आधा आधा पेज भी समटाइम हम पढ़ रहे होंगे, लेकिन कोशिश करना है उसको उसी दिन उसी के साथ ही आपने लर्न कर लेना है, फिर नेक्स्ट लेक्चर में जाना है। जब तक एक पहला लेक्चर की लर्निंग कंप्लीट नहीं हो जाती, उसका होमवर्क कंप्लीट नहीं हो जाता, तब तक नेक्स्ट लेक्चर में नहीं जाना। Lack of practice mean theory का पेपर है, न्यूमेरिक कुछ नहीं है, तो बस रटा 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 लगा लेंगे पास हो जाएगा, नहीं। सिनेरियो बेस्ड क्वेश्चन को डील करने के लिए सिनेरियो की रिटन प्रैक्टिस होना ज़रूरी है। पास पेपर के क्वेश्चन को हाथ से अटेम्प्ट करना ज़रूरी है। हाथ से अटेम्प्ट करोगे तो पेपर में जाके भी सिनेरियो का आंसर अटेम्प्ट करने के काबिल होगे। अगर पेपर में जाके पहली दफ़ा पेन उठाओगे तो नहीं लिखा जाएगा, आपसे वर्डिंग नहीं बनेगी, आपसे सेंटेंस नहीं बनेंगे, आपको पता ही नहीं चलेगा चार नंबर के लिए मैंने आंसर कैसे लिखना है, मैंने क्या चार बातें करनी है। तो इसलिए बेशक थ्योरी का पेपर है, लेकिन फिर भी हमें इसे पढ़ पढ़ के नहीं, हमें इसे लिख लिख के पास करना है। एक हेड आपने लर्न किया, चार पॉइंट, क्या करना है उसे एक दफ़ा लिख लेना है। मीन आज से अपना एक लॉ का सेपरेट रजिस्टर बना लेना है जिसके अंदर हम अपने नोट्स बनाएंगे। एक हेड पढ़ा, पांच पॉइंट उसके लर्न किए, उसे एक दफ़ा लिख लेना है। नेक्स्ट हेड हमने पढ़ा, उसके चार पॉइंट हैं, उसे लर्न करके एक दफ़ा लिख लेना है। नेक्स्ट हेड पढ़ा, छः पॉइंट है, उसे लर्न करके एक दफ़ा लिख लेना है। और जब तीसरा हेड लिखोगे पता चलेगा पहले हेड वाले पांच पॉइंट भूल गए।
तब क्या करना है, वो जो अपना लिखा हुआ है उसे यूँ सामने लाना है, एक लाइन पहली पढ़ोगे बाकी ऑटोमेटिकली दिमाग में आ जाएंगे। हाँ, अगर वो बुक में रहा तो दोबारा लर्न करने के लिए उतना ही टाइम लगेगा जितना पहले लगा था। आज लर्न किए हमने एक पेज के पांच हेड, अगले दिन भूले होंगे, तो क्या करना है, वो अपना लिखा हुआ यूँ सामने लाना है और सामने लाते ही फौरी दिमाग में आ जाएगा, अच्छा ये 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 बातें थी। तो इसलिए प्लीज़ हमें पढ़ पढ़ के नहीं, लिख लिख के ये पेपर पास करना है। क्यों? पढ़ी हुई चीज़ भूल जाती है, लिखी हुई चीज़ नहीं भूलती, तो इसलिए लिख लिख के पास करना है। आज से, कल से नहीं, आज से अपना एक सेपरेट रजिस्टर लॉ का बना लेना है। डेली बेसिस पे जो चीज़ लर्न करेंगे हम उसके अंदर लिखेंगे, अपने नोट्स बनाएंगे जो हमें रिवीजन में बहुत ज़्यादा हेल्प देंगे। रिवीजन में हमारा टाइम जो है वो काफ़ी शॉर्ट कर देंगे अपने नोट्स। सो ये कुछ मसले हैं स्टूडेंट के साथ जो स्टूडेंट को फेल करते हैं। इसके साथ एक और लिख लो, लैक ऑफ कॉन्सेप्ट। मीन कुछ टर्मिनोलॉजीज हम इसके अंदर पढ़ेंगे, कोई बीस पच्चीस वर्ड्स हैं जो इंग्लिश नहीं है, किसी और लैंग्वेज के वर्ड्स हैं जो लॉ के अंदर टर्मिनोलॉजीज यूज़ की हैं, तो उनके मतलब हमें पता होने चाहिए कि उनके ऊपर भी क्वेश्चन बनते हैं। तो कॉन्सेप्ट होना ज़रूरी है, क्यों कॉन्सेप्ट नहीं है तो एमसीक्यूज डील नहीं होंगे। क्या टिप्स एंड टेक्निक्स हैं? स्टडी रूटीनली बेसिस पे करना, मीन डेली बेसिस पे एक लेक्चर और एक घंटा पढ़ने के लिए मीन दो घंटे लॉ को डेली बेसिस पे देना ऑनेस्टली, फिर जाके ये पेपर पास होगा। और वो दो घंटे देने के लिए आज से आपने काम करना है, एक पेज पकड़ना है और एक पेन पकड़ना है, और उसके अंदर अभी आप में से काफ़ी स्टूडेंट ऐसे होंगे जो CAF की पहली अटैम्प्ट देने जा रहे हैं। अभी आपने पीछे क्या किया होगा, P R C, P R C tick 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 करके पास हो जाता है। वो पास कर लेना कितना बड़ा मार्का नहीं आपने मार लिया, कोई तीर नहीं मार लिया। तीर अब आप मारोगे जब CAF के तीन या चार पर्चे पहली अटैम्प्ट में पास करोगे। तो इसको प्लीज़ पी आर सी वाला लेवल नहीं लेना, CAF इतना इजी नहीं है। अब आपको क्या करना होगा, अपनी पढ़ने की एक रूटीन बनाना होगी। अगर वाकई ही इस अटैम्प्ट को सक्सेसफुल बनाना चाहते हो, तीन या चार पर्चे जितने भी आप देने जा रहे हो पास करना चाहते हो, तो आपको क्या करना होगा, एक रूटीन अपनी बनानी होगी, अपने आप को मुहज़्ज़ब बनाना होगा। सीए अपने आप को मुहज़्ज़ब बनाए बिना नहीं होता। ट्राई करके देखना, करके देख लो। क्या करना है, आज आपने एक पेज और एक पेन पकड़ना है और उसके ऊपर जो है अपना डेली का एक शेड्यूल बनाना है कि मैंने किस टाइम किस सब्जेक्ट को पढ़ना है, किस टाइम किस सब्जेक्ट की क्लास अटेंड करनी है, किस टाइम पे क्या करना है, और कोशिश करनी है आने वाले छः माह इस शेड्यूल को फॉलो करना है। ये बना के फॉलो कर लोगे तो ये हो जाएगा।
नहीं बनाओगे तो कोई रूटीन नहीं बनेगी, सीए नहीं होगा। तो एक पेन पेज पकड़ना है, उसके ऊपर आपने जो है वो मेंशन करना है कि मैंने सब्जेक्ट वन है तो उसकी क्लास कब लेनी है, सब्जेक्ट टू है तो उसकी क्लास कब लेनी है, सब्जेक्ट थ्री है तो उसकी क्लास कब लेनी है। अब सब्जेक्ट वन का मैंने होमवर्क जो है वो किस टाइम पे करना है, सब्जेक्ट टू का होमवर्क किस टाइम पे करना है, सब्जेक्ट थ्री का होमवर्क मैंने किस टाइम पे करना है। इस सब्जेक्ट के होमवर्क के लिए आपको एक घंटा ही और चाहिए क्लास के अलावा। अकाउंटिंग में हो सकता है तीन घंटे आपको चाहिए। क्या कहना है, टैक्स का सब्जेक्ट है साथ, हो सकता है दो घंटे उसके लिए भी आपको चाहिए। तो हर सब्जेक्ट की नेचर के अकॉर्डिंगली आपको डिफरेंट होमवर्क के लिए आवर्स चाहिए, तो प्लीज़ वो लिखने हैं। लेकिन इनमें जो सबसे पहली चीज़ आपने लिखनी है ना, वो लिखना है अपना स्लीप टाइम, कि मैंने कितने बजे सोना है और कितने बजे उठना है। क्यों अगर ये मैनेज हो गया ना तो आपसे दुनिया की हर चीज़ मैनेज हो जाएगी। अगर ये मैनेज नहीं हुआ तो दुनिया की कोई चीज़ आप मैनेज नहीं कर सकोगे। मुझसे पूछो तो बेस्ट स्लीप टाइम जो मेरे ख्याल से बीइंग अ स्टूडेंट आपके लिए बनता है वो 10 P M to five or six A M बनता है। मीन नमाज फजर के अकॉर्डिंगली देख लो क्या इधर आपको पाँच बजे उठना है या छः बजे उठना है, कब आप नमाज़ पढ़ सकते हो। हाँ, रात को मेरे ख्याल से दस बजे तक ईशा पढ़ के सुकून से आप सो सकते हो। इसके बाद जो जागना है वो जस्ट टाइम किलिंग है। रात को वैसे ही अगर आप देखो ना आठ बजे के बाद आपको दुनिया का हर वेला बंदा जो है वो इंटरनेट पे मिलेगा। और आप ये कहो कि मैं रात को आठ बजे के बाद पढ़ लूँगा, पॉसिबल नहीं है। अगर आपके हाथ में मोबाइल है और उसके अंदर इंटरनेट है तो जस्ट टाइम किलिंग है। आपको डेली आठ घंटे मैक्सिमम चाहिए सोने के लिए, इससे ज़्यादा टाइम किलिंग है, टाइम बर्बाद कर रहे हो आप। आठ घंटे में आपकी नींद भी पूरी हो गई और आपके बॉडी पार्ट्स भी रिपेयर हो गए। आठ घंटे बड़ी नींद है। आप सीए कर रहे हो, बीए नहीं कर रहे हो, प्लीज़ अपने आप को ये पहले समझा लो। आठ घंटे सो, सबसे पहले ये टाइम मेंशन करो। प्लीज़ कोशिश करनी है कि आपने दस बजे सोना है, बारह बजे सोना है, आठ बजे सोना है। ये टाइम वो लिखना है जिस टाइम पे वाकई आप अपना मोबाइल फ़ोन छोड़ सकते हो। अगर आपने लिख लिया मैंने दस बजे सोना और दस बजे आप अपना मोबाइल फ़ोन नहीं छोड़ सकते, क्यों घर से कॉल आना होती है, कहीं से कॉल आना होती है, तो फिर फ़ायदा नहीं है ये शेड्यूल बनाने का भी। तो प्लीज़ आज एक पेज पकड़ के ये अपना शेड्यूल बनाना है, मैंने कितने बजे सोना है, कितने बजे उठना है, और उसके बाद कौन सी क्लास मैंने कितने बजे अटेंड करनी है, उस क्लास का होमवर्क मैंने कितने बजे तक करना है। और ये एक शेड्यूल बना के चलोगे ना, शाम को देखना छः सात बजे तक आपकी क्लासेस भी पूरी होंगी, आपका सारा होमवर्क भी कंप्लीट होगा, आप वेले होगे।
सात से लेकर दस बजे तक फड़ पकड़ लो मोबाइल, करो दुनिया को तंग, करो बातें जो मर्ज़ी करना है, मीन तीन घंटे ये निकल आएंगे। लेकिन अगर ये शेड्यूल नहीं होगा तो ना तो डेली की पढ़ाई पूरी होगी और ना ही आपके मोबाइल वाला चस्का पूरा होगा। ये काम प्लीज़ आज करना है। ये पेज लिख के अपने बेडरूम में, अपने बेड के साथ, अपनी अलमारी के साथ, दरवाजे या वॉल के साथ चिपकाना है और इसे एक वीक फॉलो करना है और एक वीक बाद इसे दोबारा देखना है क्या मैंने फॉलो किया। अगर तो फॉलो किया है, वहाँ से उतार के फाड़ के फेंक दो, बस अब आपकी रूटीन बन गई, उसे चलाते रहो। लेकिन एक भी बात देखना है, अगर फॉलो नहीं हुआ तो भाई क्यों नहीं हुआ, क्या वजह है, कहाँ पे कमी है। प्लीज़ उस कमी को दूर करो जितनी जल्दी हो सके। और ये काम भी कोशिश करना है कल से नहीं, आज से करना है। कल करोगे तो पेपर वाली रात आ जाएगी, ये काम नहीं आपसे हुआ होगा और सेमेस्टर पूरा हाथ से निकल जाएगा। तो प्लीज़ रेगुलर स्टडी करने के लिए आपको ये अपना शेड्यूल, अपना डेली का चार्ट जो है वो बना के रूम में लगाना है, लिखना है और इसे फॉलो करना है। तो पहली बात आपको जी रूटीन बनानी है कि रूटीन बनाने के लिए ये शेड्यूल बनाना है। सिलेक्टिव स्टडी पे नहीं जाना। ये सिलेक्टिव स्टडी के ज़्यादातर मशवरे कहाँ से मिलते हैं? आपके सीनियर से, जिसने खुद एक सब्जेक्ट में छः छः अटैम्प्ट्स लगाई होती हैं, वो आपको मशवरे दे रहे होते हैं कि भाई इतना इतना कर ले, मेरा एक्सपीरियंस कहता है कि इससे इतना पेपर आता है और पास हो जाता है और मैंने इतना ही करके पास किया था। तो भाई तेरा मुंह लाल है तो अपना आप चपेड़ मार के लाल नहीं करो, क्यों? उसका टेम्परामेंट कुछ और होगा। उसने हो सकता है पहले तीन दफ़ा पूरा पूरा सिलेबस पढ़ के थोड़ा बहुत बीच में से लर्न करके फेल किया होगा, बाद में सिलेक्टिव पे अच्छा करके पास कर लिया होगा, लेकिन उसे कॉन्सेप्ट सारे पेपर का होगा। प्लीज़ आपने सिलेक्टिव स्टडी पे नहीं जाना, ये जो गंदे सीनियर हैं इनके मशवरों पे नहीं चलना, टीचर को फॉलो करना है। असाइनमेंट्स मैं दूंगा डेली बेसिस पे भी, ये चीज़ आपने लर्न करके लिख के लानी है, दिखानी है मुझे। ये पास पेपर के सपोज़ हमने कोई दस क्वेश्चन किए हैं तो उनमें से कोई तीन मैं चूज़ करके दूंगा कि ये आपने हाथ से मस्ट अटैम्प्ट करने हैं, तो रेगुलर बेसिस पे साथ साथ आपको अटैम्प्ट करना होंगे। रिटर्न रजिस्टर आपको मेंटेन करना है, जो चीज़ भी लर्न करोगे अपने नोट्स आपको प्रिपेयर करने हैं, जो रिवीजन में काफ़ी हेल्प देंगे, रिवीजन का टाइम बहुत ज़्यादा बचा देंगे। प्रैक्टिस रिटर्न आपको करना होगी। टेस्ट रेगुलर बेसिस पे आपको देना पड़ेगा, एवरी वीक देना पड़ेगा, उसमें कोई लीनियंसी नहीं होगी। एक दफ़ा अभी हमारे क्लासेस के साथ साथ टेस्ट होंगे, एंड पे फिर हम एक चैप्टर वाइज जो है वो कोई अठारह टेस्ट जो है वो रखेंगे, फिर एक मॉक रखेंगे। मॉक मस्ट अटैम्प्ट करना है पेपर से पहले अपने आप को जज करने के लिए कि क्या तीन घंटे बैठ के आप लॉ का पेपर लिख के पास करने के काबिल हो या नहीं हो, ताकि अगर कोई कमियां हैं तो एग्ज़ाम पेपर में जाने से पहले आप उनको दूर कर सको। तो प्लीज़ कोशिश करनी है ये चीज़ें अपने साथ अटैच नहीं करनी।
कोशिश करनी है इन चीज़ों को फॉलो करना है। जी, यहाँ तक कुछ बातें होंगी। अब कुछ स्टूडेंट्स के फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन होते हैं, सर क्या आप हर चीज़ रटा लगानी है इसमें? तो हर चीज़ नहीं रटा लगानी, मैं जो नोट्स दूंगा उनको रटा लगाना है। मैं साथ साथ बता दिया करूँगा कि किस चीज़ को हू बहू एज it is रटा लगाना है, और कुछ चीज़ें ऐसी होंगी जहाँ पे मैं बता दिया करूँगा कि इनको हू बहू रटा लगाने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, की वर्ड्स को यूज़ करते हुए अपनी इंग्लिश बना के एक दफ़ा सेंटेंस लिख लो ताकि दिमाग के अंदर बैठ जाए कि हाँ ये चीज़ ऐसे लिखनी है। ठीक हो गया। तो हंड्रेड परसेंट रटा रिक्वायर नहीं है। स्टूडेंट का कुछ क्वेश्चन होता है कि सर पेपर कितने रखे जाएं पहली दफ़ा? तीन पेपर ला के चलो, चार नहीं तीन। पीआरसी आप पढ़ के आए हो, इंट्रोडक्शन टू अकाउंटिंग पढ़ के आए हो, तो एफ आर वन मस्ट रखो। दूसरा पेपर साथ जो ऑप्शन होनी चाहिए बी लॉ को चूज़ करो। हाँ, तीसरा कॉस्ट टैक्स, मेरे ख्याल से टैक्स को चूज़ कर लो। तीन पेपर लेके चलो, चार पेपर थोड़े मुश्किल हो जाते हैं। हाँ, अगर आपके हाथ में मोबाइल जो है वो टच नहीं, कीपैड वाला है जिसके अंदर इंटरनेट नहीं है, तो फिर आप चार पेपर भी एक अटैम्प्ट में छः माह में पास कर सकते हो, मुश्किल नहीं है। और ये आने वाला सेमेस्टर वैसे भी इजी है, मुश्किल नहीं है। क्यों? प्रीवियस जो सेमेस्टर था उसके अंदर दो ईदें थीं, एक रमज़ान था, वो मुश्किल सेमेस्टर था। इस सेमेस्टर में ईदें नहीं हैं, रमज़ान नहीं है, वैसे भी गर्मी भी नहीं है। क्या ख्याल है? सर्दियों में ज़्यादा पढ़ा जा सकता है एज़ कम्पेयर टू गर्मियों में, क्यों गर्मियों में बिजली शिजली के भी काफ़ी मसले होते हैं, तो इसलिए पढ़ना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो सर्दियों के मौसम में ज़्यादा पढ़ा जाता है। ईदें नहीं हैं, रमज़ान नहीं है, तो चार सब्जेक्ट भी दिए जा सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको स्टडी का टाइम थोड़ा एक्सटेंड करना पड़ेगा। मीन एट लीस्ट कोई नौ से दस घंटे क्लासेस के साथ आपको पढ़ना पड़ेगा। अदरवाइज़ मेरे ख्याल से तीन पेपर टैकल हो जाते हैं, और वो भी इतना इजी नहीं होते, थोड़ा मुश्किल ही होता है। हाँ, चार थोड़े से मुश्किल हो जाते हैं। हाँ, एक बहुत सीरियस स्टूडेंट चार पेपर कर सकते हैं, अदरवाइज़ मैं रिकमेंड करता हूँ कि तीन पेपर ही पढ़ने चाहिए। क्या ख्याल है? कुछ स्टूडेंट दो दो पेपर पे चलते हैं कि तीन मेरे फलां ने दिए थे उससे पास नहीं हुए तो मैं भी दो लेके चलूँ, या सीनियर मशवरा देते हो नहीं दो दो करके चल क्योंकि मुझसे तीन नहीं हुए थे। तो ये सीए करने वाली अप्रोच नहीं है। इसे मैं कहता हूँ फिटे मुँह नहीं धुर फिटे मुँह अप्रोच। इससे बेहतर है डूब मरो, छोड़ दो सीए, तुमसे ना हो पाएगा। सीए करना है तो एटलीस्ट तीन पेपर लेके चलो, एक सीरियस एटीट्यूड के साथ चलो। आपने पीछे इंटरमीडिएट में मैट्रिक लेवल पे आठ आठ पर्चे इकट्ठे दिए हैं, पढ़ा वहाँ पे भी छः छः माह ही हैं तकरीबन, तो यहाँ पे भी छः माह में तीन पर्चे हो जाते हैं, मुश्किल नहीं, चार भी हो जाते हैं। लेकिन मैं रिकमेंड करूँगा कि तीन पेपर लेके चलो जो ईजीली टैकल हो सकते हैं।
जी यहाँ तक बातें हो गई, कुछ सब्जेक्ट की हो गई, स्टडी रिसोर्स हमने देख लिया, पेपर पैटर्न देख लिया, कुछ टिप्स एंड टेक्निक्स बात कर ली। अब मेरा नाम ज़ियाउल हक, नाम तो सुना होगा, कोई प्रीवियस 22 सालों से टीचिंग के साथ एसोसिएटेड हूँ मैं। आई सी ए ई डब्ल्यू से चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ मैं, ए सी सी ए किया हुआ है मैंने, एम बी ए किया हुआ है, world top audit firm Deloitte UK से मेरे आर्टिकल्स हैं। सी ए को पिछले कोई 10 सालों से पढ़ा रहा हूँ। मेनली पढ़ा रहा था मैं ऑडिट और बिज़नेस मैनेजमेंट के सब्जेक्ट्स। हाँ, अभी प्रीवियस सेमेस्टर से मैंने लॉ भी पढ़ाना जो है वो शुरू किया है, जब से लॉ स्प्लिट अप हुआ है। करंटली मैं सीए के अंदर PRC 5 I to be पढ़ा रहा हूँ, CAF 4 बिजनेस लॉ पढ़ा रहा हूँ, CAF 6 MFA पढ़ा रहा हूँ, CAF 8 ऑडिट पढ़ा रहा हूँ। उसके बाद सी फैप लेवल पे सी फैप 3 एस पी एम पढ़ा रहा हूँ, सी फैप 6 एडवांस ऑडिट पढ़ा रहा हूँ और एम एस ए 2 पढ़ा रहा हूँ। अभी हम यहाँ पे कोई 6 माह चलेंगे अपने साथ, होपफुली फ्यूचर में ये आने वाले कुछ पेपर्स में भी इंशाल्लाह मिलेंगे, लेकिन पहले हमें ये पेपर पास करना है। थ्रू आउट द सेमेस्टर मेरी कोशिश रहेगी कि पेपर आपका इसी अटैम्प्ट में पास हो जाए। किस लेक्चर में क्या चीज़ कितनी पढ़ानी है, क्या सीक्वेंस मैंने चैप्टर्स का लेके चलना है, ये आपको नहीं पता, मुझे आपसे ज़्यादा बेहतर पता है, क्योंकि मेरी कोशिश है कि आपको कॉन्सेप्ट की डिलीवरी अच्छी हो जाए और पेपर इसी अटैम्प्ट में पास हो जाए। तो इसलिए क्या सीक्वेंस रखना है, किस लेक्चर में कितना पढ़ाना है, किसी लेक्चर में आधा पेज पढ़ना है, किसी में 3 पेज पढ़ने हैं, ये मुझे पता है। जहाँ पे मुश्किल काम आएगा वहाँ पे हम हो सकता है एक लेक्चर में आधा पेज पढ़ रहे होंगे, और जहाँ पे इजी बातें होंगी वहाँ पे हो सकता है हम एक लेक्चर में 2-3 पेजेस भी पढ़ रहे होंगे। क्या हम sequence wise chapter 1 to 18 चलेंगे? नहीं, सीक्वेंस वाइज नहीं चलेंगे, हम स्टार्ट ही चैप्टर 2 से करेंगे। हो सकता है चैप्टर 3 के बाद हम चैप्टर 5 8 पे चले जाएंगे। ठीक हो गया, तो सीक्वेंस आगे पीछे होता चला जाएगा, लेकिन end of the semester 100% syllabus हमारा कंप्लीट होगा with past 12 years past papers. एक एक क्वेश्चन खुद से मैं क्लास में करवाऊंगा, कोई भी पिछले 12 साल के पास्ट पेपर का क्वेश्चन हम छोड़ेंगे नहीं। एमसीक्यूज़ की इंशाल्लाह मोर देन इनफ प्रैक्टिस आपको करवाऊंगा ताकि पेपर हमारा जो है वो ईजीली पास हो सके। सो, आज के लिए इनफ है इतना। होपफुली नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे, चैप्टर 2 से स्टार्ट करेंगे बिजनेस लॉ को।